जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब भी आप अकेले पड़ जाओ और जब दुखी हो जाओ या दुखी हो रहे हैं या जब भी आप अकेले पड़ जाओ तो मेरी ये बातें जान लेना, ये बातें समझ लेना। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि आप अपने दुख से बाहर आ जाओगे, लोग आपका सपोर्ट करेंगे और बहुत सारी चीज़ें जो हमारे अभी खिलाफ है वो हमारे तरफ हो जाएगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये जो बातें मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में आपको अभी तक किसी ने नहीं बताई होगी, खासकर पर्सनली आपकी राशि के लिए। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा आज के युग में महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को थोड़ा सा हम आगे बढ़ाएं और चर्चा को थोड़ी गंभीरता की ओर ले जाए, उससे पहले एक निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में लिखें जय शिव शंभू, हर हर महादेव, जय शिव शंभू, जो भी आपका मन हो भोलेनाथ का नाम कमेंट्स में जरूर लिखें। अगर आप अपनी कुंडली का एनालिसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं दोस्तों, उसका फीस लागू है। अब हम आते हैं मुद्दे के ऊपर। जब भी हम अकेले पड़ जाते हैं, जब भी दुखी हम हो जाते हैं, उसमें हमारे जीवन की पांच पॉइंट जो है वो कारगर होते हैं। मतलब पांच तरीके, पांच बातें होती है जिनकी वजह से हम बहुत ज़्यादा तकलीफ और दुखी की ओर जा सकते हैं। सबसे पहली बात, दुख का कारण होता है ओवर थिंकिंग। और ओवर थिंकिंग के साथ उसमें एक बात और ऐड कर देना चाहता हूँ, हम चीज़ों को, भविष्य की जो आने वाली चीज़ें उनको बहुत ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर सोच लेना, जो चीज़ें हुई नहीं है, जो चीज़ें होगी नहीं, वो चीज़ें सोच लेना बिल्कुल गलत है दोस्तों। तो सबसे पहली बात कि जब भी आप अकेले पड़ जाओ, जब भी निराश हो जाओ, हताश हो जाओ, तो भविष्य की चिंता करना छोड़ दें। अगर आप भविष्य की चिंता करना छोड़ देंगे तो वर्तमान आपके हाथ में रहेगा और वर्तमान में आप बहुत सारी सकारात्मक, बहुत सारे अच्छे अच्छे कार्य कर सकते हैं। तो पहली और मुख्य बात ये हमेशा याद रखना। दूसरी बात होती है खुद को खाली ना बैठें। हम जब तक खाली जितने बैठेंगे ना उतनी सारी परेशानी हमारी क्रिएट होती रहेगी। इसलिए खुद को खाली तो किसी भी हाल में बैठने नहीं देना है, कुछ ना कुछ काम करना है। कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है। हमारे प्रयास सतत जारी होना चाहिए। हम प्रयास करना अगर छोड़ देंगे तो तकलीफ देह विषय हो जाएगी। तीसरा पॉइंट है सकारात्मक एटीट्यूड और सकारात्मक आपका होना। हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा हताश और निराश हो जाते हैं। सकारात्मकता को जिंदा रखें, अवसर हर एक पल हर एक क्षण में अवसर को जिंदा करें और अवसर ही आपको हर एक चीज़ों से बाहर निकाल सकती है। अब अवसर बनाना पड़ता है, हमें खुद कोशिश करना पड़ती है, चीज़ों के लिए बहुत सारे प्रयास करना पड़ते हैं और वो प्रयास आप करें, क्योंकि आपका प्रयास जो आपका संघर्ष है वही जीवन है। क्योंकि आप हताश और निराश जब होते हैं ना, तब आपकी सोचने और समझने की जो क्षमता है वो भी कम हो जाती है, कार्य करने की तरीके भी कम हो जाते हैं और कई बार बहुत सारी तकलीफ़ें हम देखते हैं। तो इसलिए मैं आपसे छोटा सा ये मेरा निवेदन है कि आप जब भी हताश निराश हो तो कोई ना कोई काम के लिए अपनी योजना बनाए और उस काम पर पूरा फोकस करें, क्योंकि काम से ही हम काम में बिजी होंगे तो हमारा मन डाइवर्ट होगा और हमारी चीज़ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएगी।
पांचवा और चौथा पॉइंट है अपने गुरु मंत्र या इष्ट मंत्र का जप। आप भगवान का जितना जप करेंगे, जितना नाम लेंगे ना दोस्तों, उतनी सारी चीज़ें आपकी पॉजिटिव होगी। ओम नमः शिवाय का जाप करें आप, क्योंकि ईश्वर खराब पल और अच्छे पल दोनों में साथ हमारे हैं। तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।